Hello everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी के साथ एक इंपॉर्टेंट अपडेट शेयर करने वाला हूं जो कि HNBU nursing counselling 2022 से रिलेटेड है। तो अभी तक जो है एचएनबीयू की तरफ से कोई भी नोटिफिकेशन जो है वो रिलीज नहीं किया गया था काउंसलिंग के रिगार्डिंग। तो आज जो है फाइनली काउंसलिंग के लिए जो है एक नोटिस रिलीज किया गया है जिसमें आपका एक टेंटेटिव शेड्यूल जो है वो बताया गया है। तो जिसने भी एएनएम, जीएनएम, पैरामेडिकल या फिर BSc nursing, post basic BSc nursing, तो इसका जिसने भी एग्जाम दिया था तो उन सभी के लिए जो है एक गुड न्यूज है कि उनका जो काउंसलिंग का शेड्यूल है वो रिलीज कर दिया गया है। ये अभी टेंटेटिव है, इसका मतलब ये है कि अभी ये थोड़ा जो है आगे शिफ्ट हो सकता है, ठीक है, अभी कुछ कह नहीं सकते, इसीलिए उन्होंने टेंटेटिव लिखा है। लेकिन फिर भी अगर कोई बीच में प्रॉब्लम आती है तो आपका जो शेड्यूल है वो चेंज हो सकता है, ठीक है। तो अभी एकदम फाइनल शेड्यूल नहीं है, लेकिन हाँ अब आप ये मान के चलो कि इसके आसपास जो है वो आपकी काउंसलिंग स्टार्ट हो ही जाएगी। मतलब जो इसमें डेट दी है होनी तब से ही है, लेकिन उन्होंने टेंटेटिव इसलिए बोला है कि बीच में कोई भी अगर प्रॉब्लम आती है तो इस शेड्यूल को जो है चेंज किया जा सकता है, लेकिन अभी के लिए ये जो शेड्यूल है वो अभी कंफर्म है, ठीक है। तो यहां पर आप देख सकते हो लिखा है tentative schedule, tentative counselling schedule for nursing paramedical 2022 Uttarakhand state centralling centralise counselling, ठीक है। और यहां पर लिखा है registration, online registration for all eligible as per state government of Uttarakhand norms and qualified candidates only, ठीक है। Online registration fee amount payment by credit और डेबिट कार्ड और net banking for all categories. अब यहाँ पर फर्स्ट राउंड की जो काउंसलिंग का शेड्यूल है वो कुछ इस तरीके से दिया गया है कि जो आपका रजिस्ट्रेशन, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो होगा और जो फी सबमिशन होगा काउंसलिंग के लिए फर्स्ट राउंड की, उसका जो टाइम पीरियड इन्होंने दिया है वो 7 नवंबर 2022 से लेके 17 नवंबर 2022 तक का टाइम यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। यानी कि आपको 10 दिन जो है यहाँ पर दिए जाएंगे काउंसलिंग के रजिस्ट्रेशन के लिए। उसके बाद जो डाटा प्रोसेस होगा, यानी कि जो भी आपने चॉइसेस फिल करे होंगे, जो भी कॉलेजेस सेलेक्ट करे होंगे, उसके अकॉर्डिंग जो है एक मेरिट लिस्ट प्रिपेयर की जाएगी। तो वो काम यूनिवर्सिटी का है, तो वो जो है 18 से 22 तारीख के बीच में चलेगा। और जो आपका रिजल्ट है फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग का वो 23 नवंबर को रिलीज कर दिया जाएगा रात में 8 बजे के बाद, ठीक है। और जो लास्ट डेट होगी कॉलेज ज्वाइन करने की, यानी कि जब रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा 23 तारीख को, तो अगर मान लो 23 को रात तक अगर नहीं भी आते तो 24 को तो कंफर्म रिजल्ट आ ही जाएगा। तो 24 से लेके जो है आपकी 1 तारीख तक जो है, क्योंकि 1 दिसंबर जो है इन्होंने लास्ट डेट लिखी है कॉलेज को ज्वाइन करने की, तो 24 तारीख से जो है 1 तारीख तक के बीच में आप जाके अपना एडमिशन करवा लोगे, ठीक है। जो भी आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स होंगे वो आपके वेरीफाई होंगे, वेरीफाई होने के बाद जो आपका एडमिशन हो जाएगा। तो इस तरीके से कुछ आपका ये फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग का शेड्यूल रहने वाला है, ठीक है। तो अभी जो है और यहाँ पर कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं दी गई है, तो ये टेंटेटिव काउंसलिंग शेड्यूल है।
आप ये मान सकते हो कि कंफर्म ही है, अगर चेंज होता है तो उसके बारे में जो मैं आपसे आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि इससे रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स होंगे उसके बारे में जो है मैं आपको टाइम टू टाइम अपडेट करता रहूंगा, ठीक है। और काउंसलिंग का रजिस्ट्रेशन जब स्टार्ट होगा तो आप सभी से रिक्वेस्ट है प्लीज जल्दबाजी मत करना, क्योंकि वैसे ही आपको जो है दस दिन दिए जा रहे हैं, तो सारी चीजें पहले अच्छे से समझ लेना कि रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, सब चीजें कैसे करनी है, चॉइस फिलिंग कैसे करनी है, वो सब चीजें जब आप अच्छे से समझ लोगे उसके बाद ही अपना रजिस्ट्रेशन करना, क्योंकि जल्दबाजी अगर आप करोगे और आपसे कोई गलती हो गई तो फिर आप उसको एडिट नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो सात नवंबर से जो स्टार्ट हो जाएगा। अब उससे पहले ये लोग सीट मैट्रिक्स वगैरह का रिलीज करेंगे तो उसके बारे में जो है मैं आपको इन्फॉर्मेशन जरूर दे दूंगा, ठीक है। तो अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगी तो प्लीज को जरूर लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो। Okay, so thank you and have a nice day.